जी हाँ दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। SSC MTS के लिए एक और मैं इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आ गया हूँ। तो आप लोगों को क्या करना है, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, ठीक है। इसमें मैं GKGS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी प्रीवियस ईयर के हैं, प्रैक्टिस सेट के हैं, सब मिक्स करके आप लोगों के लिए लाया हूँ। तो आप लोगों से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखोगे। वीडियो का ऑलरेडी एक दो पार्ट अपलोड हो चुका है चैनल पर, अगर अभी तक नहीं देखे हो आप लोग तो जाकर देख सकते हो। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ क्वेश्चन इसमें हम लोग करने वाले हैं टोटल ट्वेंटी, ठीक है। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत की प्रथम रंगीन फिल्म कौन सी थी? तो भारत की प्रथम फिल्म जो रंगीन थी वो थी झांसी की रानी। आप लोग नोट डाउन कर लो, झांसी की रानी, ठीक। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? यानी कि शिवाजी का जो प्रशासन था उसमें पेशवा किसको कहा जाता था? तो उनके जो मुख्यमंत्री थे उनको पेशवा कहा जाता था। दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? तो दिल्ली का लाल किला आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना किसने बनवाया था। दिल्ली का लाल किला जो बनवाया था वो शाहजहां ने बनवाया था। देखो टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। एक एक टाइम जो भी है, जितना भी पल है वो हमारे लिए भी इम्पोर्टेंट है और आप लोगों के लिए भी। तो दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? शाहजहां ने। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? बक्सर का युद्ध कब हुआ था ये पिछले वाले वीडियो में मैं बता चुका हूँ। वो हुआ था आप लोगों का सत्रह सौ चौंसठ में, सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो प्लासी का युद्ध आप लोग देख सकते हो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को लड़ा गया था, ठीक है। पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? मैं आपको हिंट दे देता हूँ, आप लोगों को हिंट दे पंद्रह सौ, चलो दो भी लिख दिया, अब इसके आगे बताओ, छः होगा, ठीक है। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई थी। मुगल मुगल वंश की स्थापना भारत में कब हुई थी? तो मुगल वंश की जो स्थापना हुई थी वो पानीपत की पहली लड़ाई के समय ही हुई थी, ठीक है, यानी कि पंद्रह सौ छब्बीस में, ठीक है। आपको मैं बता देता हूँ, एक सेकेंड, कहाँ गया, पानीपत की पहली लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस, ठीक। और उसके बाद मुगल वंश की स्थापना भारत में कब हुई थी? तो ये भी पंद्रह सौ छब्बीस में। मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती थी? तो इसका भी लॉजिक वही है, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई थी उसी से संबंधित है। पानीपत की तीसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो पानीपत की जो तृतीय लड़ाई थी वो सत्रह सौ इकसठ में लड़ी गई थी। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे। जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो किसकी पूजा करते थे? तो वो पशुपति की। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? भारत छोड़ो जो आंदोलन था वो नाइनटीन फोर्टी टू में हुआ था। हड़प नीति के तहत किन शहरों पर कब्जा कर लिया गया था? हड़प नीति के तहत तीन ऐसे शहर थे जैसे झांसी, नागपुर और सतारा, इन तीनों पर कब्जा कर लिया गया था। कांग्रेस के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? कांग्रेस के जो पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे वो थे बदरुद्दीन तैयबजी।
सबसे पहले भक्ति आंदोलन का आयोजन किया गया था किसके द्वारा? तो वो हुआ था रामानुजन द्वारा, ठीक है। पुलकेशिन द्वितीय का समाकलीन था हर्षवर्धन का, ठीक है। सैंधवकालीन तिथि उत्खनन के आधार पर क्या निर्धारित की गई थी? मतलब एक सैंधवकालीन तिथि होती थी तो वो आधारित की गई थी पंद्रह सौ बीसी से सत्रह सौ पचास बीसी। कबीर किसके शिष्य थे? कबीर जो शिष्य थे वो रामानंद के शिष्य थे। कनिष्क के शासनकाल के दौरान एक बौद्ध परिषद, बहुत नहीं, बौद्ध परिषद आयोजित की गई थी कहाँ पर? बौद्ध लिख लेना इसको आप लोग, ठीक है, ऐसे बौद्ध, ठीक है, ये नहीं होगा, ठीक। आपको क्या करना है, बौद्ध परिषद लिखना है, ठीक। तो वो हुई थी कश्मीर में। सिंधु सभ्यता के अधिकांश निवासी किस प्रजाति के थे? तो वो थे भूमध्य सागरीय प्रजाति के। और ये लास्ट क्वेश्चन अपना, महाबलीपुरम के रथों का, देखो यहाँ पर रात हो गया है, ठीक, रथों, ऐसे मैं आपको बता देता हूँ, रथों का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? तो वो हुआ था पल्लवों के शासनकाल में। ये क्वेश्चन जो भी थे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसका नोट्स आप लोग बना लेना, प्रिपरेशन आप लोग बिल्कुल रेडी रखो, थोड़ा सा भी लापरवाही मत करो। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर मैं आऊँगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब तब तक के लिए राम राम।